जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube, Facebook चैनल एस्ट्रो आज में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं 18 साल बाद राहु केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है, यानी 30 अक्टूबर 2023 को बड़ी अद्भुत घटना होने जा रही है, यानी 18 महीने के लिए राहु केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है। उसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और कुछ लोग कहेंगे कि गुरुजी वो तो अट्ठा तीस अक्टूबर को होने जा रहा है, इतनी जल्दी वीडियो क्यों दे रहे हैं? तो राहु केतु के बारे में आपको ये बात ज्ञात होनी चाहिए कि समुद्र मंथन के दौरान सबसे जो दानवों में जो सब, जो सबसे चतुर ग्रह था वो राहु और केतु ही थे, जिन्होंने अमृत का पान कर लिया और देवताओं को मालूम ही नहीं चला, यानी इतने चालाक ग्रह। 30 अक्टूबर 2023 में इसका गोचर भले हो रहा है, लेकिन इसके रिजल्ट अच्छे या बुरे आपको दो महीने पहले से ही मिल जाएंगे, इसलिए ये वीडियो आप पूरी देखें। इससे पहले भी मैंने वीडियो सिंह राशि पे राहु राशि परिवर्तन पे बनाई है, वो बड़ी डिटेल में वीडियो है, उसको जाके आप देख सकते हैं। इस कार्यक्रम में हम राहु के बारे में भी चर्चा करेंगे और केतु का जो ट्रांजिट हो रहा है उसके बारे में चर्चा करेंगे, और दोनों के ट्रांजिट से आप लोगों को क्या निष्कर्ष निकल रहा है वो पूरे डिटेल में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। निष्कर्ष लेके आएंगे कि होगा क्या, अच्छा होगा या बुरा होगा, क्योंकि एक ट्रांजिट में अच्छा होगा और एक ट्रांजिट में बुरा होगा, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो कि अभी तो गुरुजी सारे यूट्यूबर ने बताया, सारे ज्योतिषियों ने बताया कि राहु खराब है, और अभी अभी दूसरी वीडियो आ गई कि केतु बड़ा शुभ है, तो आप बड़े कंफ्यूज हो जाते हो। तो इस कार्यक्रम में हम आपको दोनों का अच्छा बुरा और आपके साथ क्या अच्छा बुरा होगा उसको एक्सपीरियंस से बताने वाले हैं। पहला, ये सिंह राशि की कुंडली, इसमें देखा जाए तो राहु का ट्रांजिट जी आपके अष्टम भाव में है, यानी मेष राशि से निकलकर उल्टे चलकर मीन राशि में आ जाएंगे। यहां पर आपके हेल्थ के लिए बड़ा खराब ट्रांजिट रहेगा। अष्टम भाव गुप्त स्थान का होता है मित्रों, तो सिंह राशि वाले जातकों को पाइल्स की प्रॉब्लम 18 महीने हो सकती है, इन्फेक्शन गुप्त स्थान में प्रॉब्लम, या फिर यूट्रेस में लेडीज को प्रॉब्लम, या बुरे सपनों की प्रॉब्लम आपको रह सकती है। लेकिन अष्टम स्थान में राहु गड़ा हुआ धन भी देता है, तो कुल मिला के भाग्य के लिए बहुत अच्छा है, धन के लिए अच्छा है। हालांकि ऐसे में दो नंबर की इनकम बढ़ जाती है, या बुरे कामों से हमने धन प्राप्त होता है तो, और या दो नंबर से हमें धन प्राप्त होता है, या सड़ने गड़ने शेयर सट्टा उससे हमें धन प्राप्त होता है, लेकिन धन प्राप्त होता है। वहीं पर देखा जाए तो केतु का जो ट्रांजिट है वो आपके धन भाव में हो रहा है। यानी देखा जाए तो सिंह राशि के से अगली राशि कन्या जहां छह नंबर लिखा है वहां पे केतु का ट्रांजिट हो रहा है। तो कुल मिला के ये भी जो ट्रांजिट है ये भी हेल्थ के लिए ही अच्छा नहीं है। यानी कुल मिला के आपको ईएनटी की, गले की समस्या, पाइल्स की, गुप्त रोग की समस्या या यूट्रस की प्रॉब्लम कहीं ना कहीं आप लोगों को फेस करनी पड़ सकती है केतु और राहु के ट्रांजिट से। दोनों ही हेल्थ के लिए अच्छे नहीं है। धन वृद्धि, पद प्रमोशन, शेयर में लाभ या अच्छा इन्वेस्टमेंट से लाभ राहु केतु दोनों ही ट्रांजिट करा रहे हैं। यानी फाइनेंस बहुत अच्छा करने वाले हैं, कहीं ना कहीं पद प्रमोशन देने वाले हैं, तो यहाँ तो अच्छा है। तो कुल मिला के दोनों का जो ट्रांजिट है वो हेल्थ के लिए अशुभ है, धन के लिए, पद प्रमोशन के लिए, स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो फाइनेंशियली और पढ़ाई लिखाई के लिए ये ट्रांजिट अच्छा है। तो कुल मिला के यहाँ पर हमने आपकी कंफ्यूजन बिल्कुल दूर कर दी है। आपको सिंह राशि वालों का हेल्थ पे ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।
जय माता दी।
जय माता दी।
जी आपका अपना जो अनुभव है वो कैसा रहा, थोड़ा सा दो शब्दों में बता दीजिएगा।
मैं तो पंडित जी की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ फ़ैन हूँ। शुरू से ही मैं पंडित जी के पास आती रही हूँ। मेरे बच्चे छोटे थे, अब तो बड़े हो गए हैं। मेरे दुख, मेरे संकट उन्होंने निवारे हैं, इसलिए मुझे पंडित जी पे पूरा भरोसा है।
अच्छा जी। चलो, और जो भी उपाय आपको बताए हैं वो आप करते हैं।
जो हाँ उपाय बताते हैं वो मैं उपाय करती हूँ और मेरे बच्चों से भी करवाती हूँ।
जी जी जी, उसका पूरा लाभ आपको प्राप्त हो।
लाभ भी मिलता है मुझे। हम पंडित जी के पास आएँगे।
जय माता दी।
जय माता दी।
जी, आप भी कुछ अपना अपना अनुभव है वो थोड़ा सी बताइएगा।
पंडित जी के साथ हम लोग काफ़ी वक्त से जुड़े हुए हैं और हर बार जब भी हमें लगता है कोई सुख है कोई दुख है, हम हमेशा यहीं पर आते हैं उनसे बात करने के लिए।
जी।
और जब जब उन्होंने जो कोई हमें उपाय बताया है हमने हमेशा किया और हमें हमेशा फल मिला है।
हम्म, जी।
तो मैं इस चीज़ का धन्यवाद करना चाहूँगी पंडित जी को।
जी।
Thank you so much Pandit ji. और अच्छा लगता है इनके पास आकर के, इनसे बात करके, तो बहुत सुख मिलता है।
आप अपना
जी, और बताइए, अपने बारे में बताइएगा कुछ।
और मेरा चैनल बोलो, अपना चैनल।
<laughs> जी, मेरा भी एक यूट्यूब चैनल है और मैं छवि शर्मा के नाम से यूट्यूब चैनल पर हूँ। आप लोग चाहे तो मुझे सर्च कर सकते हैं। मैं ब्यूटी टिप्स और कुछ मेकअप के कुछ आपको टिप्स दे सकती हूँ। आप चाहें तो मुझे सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। ज़रूर सर्च कीजिएगा। Thank you so much.